दोस्तों, आप में से बहुत सारे दोस्त यार ऐसे हैं जो PhonePe एप्लीकेशन का यूज़ करते हैं और उनके Bank Account से जो है ऑटोमेटिकली पैसा डेबिट हो रहा है, यानी कि ऑटो पे यहाँ पर PhonePe का एक फीचर है जिसके थ्रू आपके बैंक खाते से पैसा कट जाता है और आपका जो PhonePe का wallet है उसके ऊपर ट्रांसफ़र हो जाता है। तो गाइज, इस वीडियो में आप जानेंगे कि PhonePe का जो ऑटो पे फीचर है या auto topup फीचर है वो क्या है, कैसे इसको एक्टिवेट करते हैं, कैसे इसको deactivate करते हैं और जो पैसा आपका Bank Account से कट चुका है, आपके Phonepe wallet के ऊपर ट्रांसफर हो चुका है, उस पैसे को आपको वापस अपने बैंक खाते में कैसे ट्रांसफर करना है, इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी मिलेगी। तो वीडियो को ध्यान से और पूरा देखिएगा, तभी आप सीख पाएंगे। हेलो दोस्तों, मेरा नाम नवीन है, आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel Humsafar Tech. यहाँ पर हम सबसे पहले ये समझते हैं कि आखिर Phonepe का ऑटो पे फीचर क्या है। इसको हम auto topup भी बोलते हैं। तो नॉर्मली दोस्तों, जिस तरीके से आप पेटीएम wallet में पैसा ऐड करते हैं और उसके बाद पेटीएम wallet बैलेंस को payment ट्रांसफर करने में, रिचार्ज करने में, बिल payment करने में यूज करते हैं, तो ठीक उसी तरीके से यहाँ पर जो है Phonepe का अपना wallet है जिसके थ्रू कभी-कभी बहुत सारे लोग गलती से इसको enable कर देते हैं, activate कर देते हैं, बहुत सारे लोग इसको जानबूझ के करते हैं। तो यहाँ पर कुल मिला के बात यह है कि अगर आप इस फीचर को enable करते हैं तो ऑटोमेटिकली जब बैलेंस कम होता है तो उसके बाद जो है पैसा आपके Bank Account से कटता है और डायरेक्टली आपके Phonepe wallet में ट्रांसफर होता जाता है। जैसे आप Phonepe wallet का बैलेंस यूज़ करेंगे और एक लिमिट के बाद यहाँ पर जो है बैलेंस कम होगा, उसके बाद ऑटोमेटिकली दोबारा पैसा कटेगा, आपके wallet के ऊपर ट्रांसफर हो जाएगा। तो नॉर्मली आप Phonepe wallet में जो बैलेंस होता है उसको आप payment करने में, रिचार्ज करने में, बिल payment करने में आसानी से यूज़ करते हैं। चलिए दोस्तों, बात करते हैं कि Phonepe का जो ऑटो पे फीचर यहाँ पर है इसको enable कैसे करते हैं, activate कैसे करते हैं। तो सिंपली आपको सबसे पहले अपने मोबाइल फ़ोन पर Phonepe एप्लीकेशन को ओपन करना है और लेफ्ट साइड में बाईं तरफ आपको सबसे टॉप पर क्लिक करना है अपने प्रोफाइल के आइकन पर। जैसे ही आप क्लिक करेंगे यहाँ पर आपके सामने बहुत सारे ऑप्शंस आ जाएंगे। तो नीचे आप देखेंगे यहाँ पर एक ऑप्शन है ऑटो पे सेटिंग्स, तो आपको सिंपली ऑटो पे सेटिंग्स के ऊपर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आपको Phonepe auto पे फीचर के फायदे बताए गए हैं। जैसे कि पहला फायदा क्या है कि अगर आप अपने क्रेडिट कार्ड को Phonepe के ऊपर जो है activate करते हैं, लिंक करके रखते हैं, तो ऑटोमेटिकली क्या होगा, जब भी आपका ड्यू अमाउंट होगा, जो भी आपका बैलेंस होता है payment करने का, तो उसके बाद जो है ऑटोमेटिकली वो पे होता रहेगा और आपको लेट payment भी नहीं देनी पड़ती है। इसके अलावा यहाँ पर जो है ऑटोमेटिकली आपका बिल का payment होता रहेगा, जैसे कि इलेक्ट्रिसिटी बिल आपका payment करते हो तो ऑटोमेटिकली जैसे बिल जनरेट होगा ऑटो payment होता रहेगा। और ये बहुत सारे फायदे यहाँ पर हैं। तो चलिए हम यहाँ पर बैक आते हैं। अब यहाँ पर इसको activate करने के लिए दोबारा से आपको सबसे टॉप पर क्लिक करना है प्रोफाइल के ऊपर। यहाँ पर आपको दिया गया है Phonepe wallet का एक ऑप्शन है, आपको टॉप अप के ऊपर क्लिक कर लेना है। अब दोस्तों हमारे यहाँ पर Phonepe wallet में अभी हमारा बैलेंस है तीन सौ अठहत्तर रुपए, ठीक है, थ्री सेवेंटी एट रुपीज। तो अभी आप नीचे देखेंगे सेट auto topup, यहाँ पर एक ऑप्शन है, सेट auto topup, तो आपको इसके ऊपर क्लिक कर लेना है। अब यहाँ पर आपको बताया गया है कि आप पाँच सौ रुपये, हज़ार रुपये, तीन हज़ार रुपये और मैक्सिमम आप पाँच हज़ार रुपये ऑटो फी फीचर के थ्रू जो है आप जो है enable कर सकते हैं, अमाउंट को ट्रांसफर करवा सकते हैं। तो सबसे पहली बात तो यहाँ पर यह है कि यहाँ पर बताया गया है कि अगर आपका wallet, wallet के ऊपर चार सौ रुपये का बैलेंस होता है या उससे ज़्यादा होता है तो आपका पैसा ऐड नहीं होगा। जैसे ये चार सौ रुपये से नीचे क्रॉस करेगा, कम होगा, तो ऑटोमेटिकली जो आपने ऑटो पे फीचर के थ्रू यहाँ पर पाँच सौ, हज़ार, तीन हज़ार या चार हज़ार, आपने पाँच हज़ार जो भी आपने अमाउंट को enable किया होगा वो पैसा ऑटोमेटिकली कट के आपके बैंक खाते से और Phonepe wallet के ऊपर ट्रांसफर हो जाएगा। तो चलिए यहाँ पर जो है हम कर लेते हैं 500 के ऊपर और यहाँ पर करते हैं सेट auto topup के ऊपर नीचे क्लिक। उसके बाद आपके सामने एक और पेज खुलकर आएगा। यहाँ पर आपको अपना यूपीआई पिन को एंटर करना होगा, जो आपका Bank Account का यूपीआई पिन है। आपको घबराने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। और यहाँ पर देखिएगा जैसे हमने एंटर किया ऑटोमेटिकली एक रुपये जो है यहाँ पर डेबिट हो जाएगा आपके Bank Account से, ठीक है। तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि आपका पाँच सौ रुपये ऑटोमेटिकली आपके wallet के ऊपर जो है ट्रांसफर हो जाएगा, टॉपअप हो जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर बताया जा रहा है कि ऑटोमेटिकली जो है आपका ये फीचर enable हो चुका है, activate हो चुका है और नेक्स्ट डे यहाँ पर डेट दिया गया है और टाइम दिया गया है, इस दिन और इस टाइम को मेरा पैसा मेरे Bank Account से कट जाएगा। लेकिन याद रखिएगा इतना पैसा आपके बैंक खाते में होना चाहिए, ठीक है। तो अब ये enable हो चुका है। अब गाइज अगले दिन से हमारा पैसा कटना स्टार्ट होगा। जैसे ही 400 से कम का अमाउंट हमारे wallet के ऊपर रहेगा ऑटोमेटिकली पैसा कटेगा, हमारे wallet के ऊपर आ जाएगा। अब जानते हैं कि इसको disable कैसे करना है, यानी कि deactivate कैसे करना है। तो यहाँ पर deactivate करने के बेसिकली दो तरीके हैं। सबसे पहला तरीका दोस्तों ये है कि आपको ट्रांजैक्शन हिस्ट्री में जाना है और नीचे आप देखेंगे यहाँ पर हमारा पाँच सौ रुपये ऑटो पे हुआ था। तो आपको ऑटो पे जितना भी आपने अमाउंट सेट किया हुआ था उस अमाउंट के ऊपर ट्रांजैक्शन के ऊपर आपको क्लिक कर लेना है। अभी यहाँ पर बताया जा रहा है कि आपका ये activate कंडीशन में अगर आप इसको पोस्ट करना चाहते हैं तो आप पोस्ट भी कर सकते हैं। अगर आप इसको delete करना चाहते हैं तो आप नीचे आएंगे और यहाँ पर एक ऑप्शन है remove autopay, ठीक है। तो यहाँ से भी आप डायरेक्टली इसको यस कर देंगे, कंफर्म करेंगे, ऑटो पे आपका delete हो जाएगा। और दूसरा तरीके गाइज ये है कि आपको होम पेज पर आना है और सबसे ऊपर आपको जो है प्रोफाइल पर दोबारा क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे ना गाइस, अब आपको यहाँ पर एक ऑप्शन नजर आएगा ऑटो पे सेटिंग। तो आपको सिंपली ऑटो पे सेटिंग्स के ऊपर क्लिक कर लेना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, अब जितना भी आपने ऑटो पे सेटिंग को enable किया होगा अमाउंट एंटर करके, वो आपको यहाँ पर नजर आएगा। तो आप सिंपली यहाँ पर नीचे आएंगे, remove ऑटो पे पर क्लिक कर देंगे। जैसे आप remove करेंगे कंफर्म कर देंगे और जैसे आप कंफर्म करेंगे थोड़ा सा आपको वेट करना है। यहाँ पर आपको अपना यूपीआई पिन को एंटर करना होगा, घबराने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। जैसे आप अपना यूपीआई पिन अपना एंटर कर लेंगे, उसके बाद यहाँ पर थोड़ा सा वेट करेंगे, auto pay remove in process आएगा और यहाँ पर ऑटोमेटिकली यहाँ पर जो है ये delete हो जाएगा। अगर दोस्तों आप चाहते हैं कि Phonepe auto पे जो है फीचर हमेशा के लिए आपको deactivate करना है, delete करना है, तो उसके लिए आपको दोबारा से प्रोफाइल के आइकन पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको नीचे दोबारा क्लिक करना है ऑटो पे सेटिंग्स के ऊपर। जैसे ही आप क्लिक करेंगे ना, यहाँ पर आपको नजर आएगा कि आपका auto pay has been revoked, तो आपको नीचे दिख रहा होगा delete का एक ऑप्शन, तो आपको सिंपली delete कर लेना है। जैसे आप यहाँ पर delete करेंगे, कंफर्म करेंगे, अब यहाँ पर आपका परमानेंटली यहाँ पर ये फीचर जो है deactivate हो चुका है। अब दोस्तों बात करते हैं कि जो भी आपका Phonepe wallet में आपके Bank Account से पैसा ट्रांसफर होके आया था, उस Phonepe wallet का बैलेंस को आपको कैसे ट्रांसफर करना अपने Bank Account में, तो इस पर मैंने कंप्लीट एक वीडियो बनाया है। अगर आपको वीडियो देखना है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, आप उस वीडियो को ज़रूर देखना। और आपको ये वीडियो कैसा लगा गाइस कमेंट करके यार ज़रूर बताना, और वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ में शेयर ज़रूर कीजिएगा।